दिल्ली और आगरा के पतन से कलानौर में मुगल परेशान हो उठे। कई मुगल जनरलों ने अकबर को hemu की विशाल सेना को चुनौती देने की बजाय काबुल की तरफ पीछे हटने की सलाह दी, लेकिन बैरम खान युद्ध के पक्ष में फैसला किया। अकबर की सेना ने दिल्ली की ओर कूच किया। पाँच नवंबर को panipat के ऐतिहासिक युद्ध के मैदान में दोनों सेनाओं का सामना हुआ, जहां 30 साल पहले अकबर के दादा बाबर ने panipat की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी को हराया था। एच जी कीन के अनुसार अकबर और उसके अभिभावक बैरम खान ने लड़ाई में भाग नहीं लिया और युद्ध क्षेत्र से पाँच कोस आठ मील दूर तैनात थे। बैरम खान तेरह साल के अल्पवय राजा के युद्ध के मैदान पर उपस्थित होने के लिए पक्ष में नहीं था। इसके बजाय उसे पाँच हजार सुप्रशिक्षित और सबसे वफादार सैनिकों की एक विशेष गार्ड के साथ लड़ाई के इलाके में एक सुरक्षित दूरी पर तैनात किया गया था। अकबर को बैरम खान द्वारा निर्देश दिया गया था, युद्ध के मैदान में यदि मुगल सेना हार जाए तो वह काबुल की ओर पलायन कर जाए। hemu ने अपनी सेना का नेतृत्व स्वयं किया। hemu की सेना एक हजार पाँच सौ युद्ध हाथियों और एक लाख घुड़सवार सेना तथा उत्कृष्ट तोपखाने से सुसज्जित थी। hemu, जिसकी पिछली सफलता ने उसके गर्व और घमंड में वृद्धि कर दी थी, तीस हजार की सुप्रशिक्षित राजपूत और अफगान अश्वारोही सेना के साथ उत्कृष्ट क्रम में आगे बढ़ा। hemu की सेना की बड़ी संख्या के बावजूद अकबर की सेना ने लड़ाई जीत ली। hemu को गिरफ्तार कर लिया गया और मौत की सजा दी गई थी। उसका कटा हुआ सिर काबुल के दिल्ली दरवाजा पर प्रदर्शन के लिए भेजा गया था। उसके धड़ दिल्ली के पुराना किला के बाहर फांसी पर लटका दिया गया था ताकि लोगों के दिलों में डर पैदा हो। hemu की पत्नी खजाने के साथ पुराना किला से भाग निकली और कभी उसका पता नहीं चला। बैरम खान ने विरोधियों की सामूहिक हत्या का आदेश दिया, जो कई वर्षों तक जारी रहा। hemu के रिश्तेदारों और करीबी अफगान समर्थकों को पकड़ लिया गया और उनमें से कईयों को मौत की सजा दी गई। कई स्थानों पर उन कटे हुए सिरों से मीनारें भी बनवाई गईं। hemu का बयासी वर्षीय पिता, जो अलवर भाग गया था, छह महीने के बाद उसे पकड़ लिया गया और उसे मौत की सजा दे दी गई। अकबर ने ज्यादा प्रतिरोध के बिना आगरा और दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया। उद्धरण चाहिए, लेकिन इसके तुरंत बाद उसे सिकंदर शाह सूरी, आदिल शाह सूरी के भाई के आक्रमण का मुकाबला करने के लिए पंजाब को लौटना पड़ा। इस युद्ध में मुगल सेना ने मनकोट के किले की घेराबंदी के बाद सिकंदर शाह को हराकर बंदी बना लिया और देश निकाला देकर बंगाल भेज दिया। एक हजार पाँच सौ छप्पन में panipat में अकबर की जीत भारत में मुगल सत्ता की वास्तविक बहाली थी। बंगाल तक का सारा क्षेत्र जो hemu के कब्जे में था, पर कब्जा करने के लिए अकबर को आठ साल लगे।